नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Teacher's Solution के यूट्यूब चैनल पर। CCS University से अगर आप बीएड कर रहे हैं और BEd 2nd year में हैं तो एग्जामिनेशन फॉर्म के लिए आपके लिए एक बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आई है, जो कि एक बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम भी है बच्चों के लिए। आज मैं इस प्रॉब्लम के बारे में डिस्कस करूंगा और जो कि आपको पता होना चाहिए। देखिए, कुछ बच्चे जो BEd 2nd year का फॉर्म भर रहे हैं उनकी डिटेल में डालते ही वो आप बता रहे हैं, मेरे पास जो कमेंट आई है, मैसेज आ रहे हैं, वो बता रहे हैं कि sir student has been detain हमारा लिखा आ रहा है। जैसे ही वो BEd 2nd year के एग्जामिनेशन फॉर्म पर अपनी डिटेल डालते हैं और फॉर्म ओपन करने की कोशिश करते हैं तो उनकी जो एकदम से सबमिट करने पर जो आ रहा है वो स्टूडेंट हैज़ बीन डिटेन आ रहा है। तो अब बात करेंगे कि जो ये स्टूडेंट हैज़ बीन आपका डिटेन आ रहा है, ये आपकी बिग प्रॉब्लम है या फिर ये आपकी नॉर्मल प्रॉब्लम है। ठीक है, अब मैं इस पर बात करूँगा ये बिग प्रॉब्लम है या फिर नॉर्मल प्रॉब्लम है, ये हम कैसे जानेंगे। तो आपके साथ भी कहीं ये दिक्कत तो नहीं आ रही, तो इसकी हम बात करेंगे। और 24 बीएड कॉलेज के छात्र नहीं भर पाएंगे फॉर्म। ठीक है, अगर आप इसके अंडर आते हैं तो ये आपकी बिग प्रॉब्लम है, और अगर इसके अंडर ये आपकी बात नहीं आती है तो आपकी नॉर्मल प्रॉब्लम है। तो चलिए बात करते हैं कौन से वो 24 कॉलेज हैं CCS University के जो अंडर में आते हैं और उनके बच्चे जो अब BEd 2nd year का परीक्षा फॉर्म नहीं भर पाएंगे। क्यों नहीं भर पाएंगे, क्या कारण है, ये आप जानिए। देखिए, 24 बीएड कॉलेज के छात्र नहीं भर पाएंगे फॉर्म। यहाँ पर देखिए आप, बीएड प्रथम वर्ष का फॉर्म नहीं जमा करने की वजह से यूनिवर्सिटी ने की सख्ती। यानी कि ये जो 24 कॉलेज हैं CCS University के अंडर में आते हैं, इनके बच्चों ने अपने बीएड के फर्स्ट ईयर के एग्जामिनेशन फॉर्म नहीं सबमिट करे थे, नहीं भरे थे, तो यूनिवर्सिटी के पास इनका कोई भी डाटा नहीं है जिससे वो इनके BEd 2nd year के फॉर्म को क्या करें, चेक कर पाएँ, एग्जामिन कर पाएँ कि हाँ इनके पास हमारा कोई डाटा है या नहीं है। तो इनके पास, यूनिवर्सिटी के पास इनका कोई डाटा नहीं है क्योंकि इन्होंने बीएड फर्स्ट ईयर के अपने फॉर्म नहीं भरे थे। आइए पूरी खबर मैं आपको बताता हूँ कि चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय से जुड़े 24 बीएड कॉलेजों के छात्र बीएड द्वितीय वर्ष के परीक्षा फॉर्म नहीं भर पाएंगे। इन कॉलेजों ने बीएड प्रथम वर्ष का परीक्षा फॉर्म विश्वविद्यालय में नहीं जमा करा था। तो ये जो बच्चे हैं इन्होंने बीएड के फर्स्ट ईयर के फॉर्म अगर यूनिवर्सिटी में नहीं भरे थे, मतलब अगर ऑनलाइन इन्होंने नहीं भरे थे तब तो बड़ी गलती है, और अगर ऑनलाइन भर दिए थे और उसके बाद इन्होंने अपना जो फॉर्मेट है ऑफलाइन का वो को अपने कॉलेज में जमा नहीं किया था, इसकी वजह से बीएड द्वितीय वर्ष में परीक्षा फॉर्म नहीं भरवाने का निर्णय लिया गया है। तो इन कॉलेज का परीक्षा फॉर्म नहीं भरवाने का निर्णय अब यूनिवर्सिटी ने लिया गया है। ठीक है, विश्वविद्यालय में फॉर्म भरवाने वाली एजेंसी को इसके लिए निर्देश दे दिए गए हैं। वीवी के बीएड अनुभाग के अनुसार इन कॉलेजों ने बीएड सत्र 2020-22, ये आप देख सकते हैं 2020-22 के फर्स्ट ईयर, ठीक है ना, 2021 के परीक्षा फॉर्म नहीं जमा कराया है। इसकी वजह से फॉर्म की स्क्रूटनी नहीं हो पा रही है, ठीक है ना, क्योंकि यूनिवर्सिटी के पास आपका बीएड फर्स्ट ईयर का कोई भी डाटा नहीं है तो वो स्क्रूटनी नहीं कर पा रहे हैं, आपका फॉर्म वहाँ पर नहीं खुल रहा है, तो आपका सेकेंड ईयर का फॉर्म कैसे डाल दें, है ना। छात्रों की अर्हता की जानकारी भी नहीं मिल पा रही है। ऐसी स्थिति में इन कॉलेज के छात्र बीएड द्वितीय वर्ष के परीक्षा फॉर्म नहीं भर सकेंगे, ठीक है ना। अब बात करते हैं कि आपकी प्रॉब्लम अगर बड़ी है तो आप इन 24 कॉलेज के अंडर में आएंगे, और अगर इन इन 24 कॉलेज के अंडर में आप नहीं आ रहे हैं तो आपकी प्रॉब्लम वो नॉर्मल है, वो सॉल्व हो जाएगी। अपने कॉलेज में जाके पता कर लीजिएगा। अब कैसे पता करेंगे कि आप, ये देखो लिस्ट भी है इसमें, अब आप देख लीजिएगा कि अगर आप इन कॉलेज के अंडर में आते, अगर आपका कॉलेज इनमें से कोई है तो आपकी प्रॉब्लम बहुत बड़ी है जो कि सॉल्व होना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। तो मैं फटाफट से इस कॉलेज की लिस्ट बता देता हूँ 24 की, और आप देख लीजिएगा अगर आप भी इन कॉलेज के अंदर आते हैं तो आपकी प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बड़ी है, वरना तो आपकी प्रॉब्लम नॉर्मल है। देखिए जो पहला कॉलेज है वह आपका APS कॉलेज, ठीक है, APS कॉलेज है। इन बच्चों के छात्रों के जो भी BEd 2nd year में नहीं फॉर्म भरे जाएंगे, ठीक है ना। सेकंड कॉलेज है आपका MSB एजुकेशनल, MSB एजुकेशनल आपका ये कॉलेज है, ये जो भी दूसरा है। DR कॉलेज जो कि आपका तीसरा कॉलेज है। मेरठ इंस्टीट्यूट जो कि आपका चौथा कॉलेज है, ठीक है। चौधरी विश्वचरण सिंह कॉलेज जो कि आपका पांचवा कॉलेज है। नारायण इंस्टीट्यूट ये आपका छठा कॉलेज है। चौधरी महक सिंह कॉलेज मेरठ ये भी आपका एक कॉलेज है जिसके बच्चों के परीक्षा फॉर्म BEd 2nd year के नहीं भरे जाएंगे और इसी वजह से उनका स्टूडेंट हैज़ बीन डिटेन लिखा आ रहा है। JS एकेडमी ये कॉलेज है, इनके बच्चों के भी वो परीक्षा फॉर्म आपके नहीं भरे जाएंगे। College of applied education Roorkee road Meerut ये भी एक कॉलेज है। साई कॉलेज ऑफ एजुकेशन ये भी एक कॉलेज है, इसके भी बच्चों के परीक्षा फॉर्म आपके नहीं भरे जाएंगे। आगे बात करते हैं, फटाफट से देख लीजिएगा कि अगर आपका कॉलेज में अंडर में आता है तो भैया बहुत ज़्यादा बिग प्रॉब्लम है। कस्तूरी कॉलेज ये भी आपका एक कॉलेज है। Aryabhatta college campus school department of education Ghaziabad, Sant Ratan Das college Ghaziabad ये भी एक कॉलेज है। तेजस्वी कालेल मेरठ ये भी एक कॉलेज है। Mohan college of teacher Meerut ये भी एक कॉलेज है। IPS मेरठ ये भी एक कॉलेज है, इसके भी बच्चों के स्टूडेंट के परीक्षा फॉर्म नहीं भर पाएंगे। सूर्यांश कॉलेज मेरठ, नेक्स्ट है हमारा इंद्रप्रस्थ कॉलेज मेरठ, नेक्स्ट है Chaudhary SSD college Baghpat, next है जाकिर हुसैन कॉलेज मेरठ। आगे बात करते हैं, नेक्स्ट है आपका भगवान महावीर कॉलेज बागपत। आगे बात करते हैं NIMT institute greater Noida, और जो आपका है next Raj Sudha institute of technology Meerut. तो ये सब आपके 24 कॉलेज हैं। इन बच्चों इन अगर आप इन 24 कॉलेज के अंडर में आ रहे हैं और आपका स्टूडेंट हैज़ बीन डिटेन लिखा आ रहा है तो भाई आपकी बहुत ज़्यादा बिग प्रॉब्लम है, क्योंकि आपने फर्स्ट ईयर के फॉर्म नहीं भरे हैं, आपने ध्यान ही नहीं दिया है, तो ये आपकी ही गलती है जो कि यूनिवर्सिटी अब कह रही है। और सबसे बड़ी बात क्या है कि गलती क्यों है आपकी बड़ी, क्योंकि अभी यूनिवर्सिटी ने कुछ दिन पहले ही, अभी 4-5 दिन पहले ही यूनिवर्सिटी ने एक शासन आदेश भी निकाला था, ठीक है। यूनिवर्सिटी ने एक शासन आदेश निकाला था और उसमें लिखा था कि अगर आपने बीएड फर्स्ट ईयर का एग्जामिनेशन फॉर्म नहीं भरा है तो आप उसको फिर से भर सकते हैं जल्दी से। और उसके ऊपर मैंने एक वीडियो भी बनाया था, मैं आपको दिखा देता हूँ।
अभी देखिए आप, ये पाँच दिन पहले आप देख सकते हैं, इस पर एक हज़ार व्यूज़ भी हैं। ये वीडियो मैंने बनाया था और ये यूनिवर्सिटी की तरफ से एक शासन आदेश निकल के आया था, जिसमें जो कि BEd 2nd year वाले स्टूडेंट के लिए था। इसमें बताया गया था कि आपके जो अगर आपने BEd 1st year का फॉर्म नहीं भरा है तो उसको फटाफट से जाके भर लीजिएगा और अपने कॉलेज में जमा कर दीजिएगा। और ये मैंने आपको चिल्ला चिल्ला कर भी बताया था, लेकिन तब भी आपका ध्यान नहीं गया, आप ध्यान नहीं देते हैं। वरना अगर आप यहाँ पर भी फॉर्म भर देते हैं अभी पाँच दिन पहले ही BEd 1st year का, क्योंकि BEd 2nd year वालों के लिए वो BEd 1st year के फॉर्म खोले गए थे कि जिसने अपना कॉलेज नहीं मतलब फॉर्म नहीं भरा है, अपनी फ़ीस सबमिट नहीं किया, वो फॉर्म को भर सकते हैं। लेकिन आपने तब भी ध्यान नहीं दिया। लेकिन अब आप सीधा सेकेंड ईयर का फॉर्म भर रहे हैं तो आपका स्टूडेंट हैज़ बीन डिटेन लिखा रहा है, जो कि अब बहुत बड़ी दिक्कत की बात है। अगर आप उन चौबीस कॉलेज के अंडर में आते हैं तो बहुत ज़्यादा बड़ी दिक्कत की बात है। आपके साल बर्बाद हो गए, आपका फर्स्ट ईयर बर्बाद हो गया, आपका सेकेंड ईयर बर्बाद हो गया, यानी कि आपके दो साल बर्बाद हो गया, फिर से आपको बीएड करनी पड़ेगी। तो भाई ये बहुत ज़्यादा गलत हुआ है आपके साथ, और गलत हुआ है आपके लापरवाही के लिए, ठीक है ना, इसमें तो कुछ कह ही नहीं सकते। तो अगर उन इन चौबीस कॉलेज के अंडर में आप आते हैं तो ये भाई आपकी जेन्युइन प्रॉब्लम है। और अगर इस चौबीस कॉलेज के अंडर में आपका कॉलेज नहीं आता है, इस लिस्ट में आपका कॉलेज नहीं है, तो फिर आप इसको फटाफट से अपने कॉलेज में जाके प्रॉब्लम बताइएगा, वो वहाँ से फटाफट से सोल्व हो जाएगी, ठीक है ना। तो देख लीजिएगा फटाफट से। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, खुश रहेगा और अपने परिवार वालों का ध्यान रखिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, तो अगर मैं कोई भी वीडियो बनाऊँ ताकि आपके पास नोटिफिकेशन उसका पहुँच जाए और आप अब ऐसी गलती ना हो फॉर्म ना भरने की, है ना। मैं वीडियो आपके पहले ही बना देता हूँ और आप देखते नहीं हैं तो ये आपका आपसे चीज़ें मिस हो जाती है, क्योंकि आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं और बेल आइकन को प्रेस नहीं करते हैं। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक अपने ख्याल रखें, खुश रहेगा। धन्यवाद, thank you, tata, bye bye.